सभी शिक्षक साथियों को मेरा नमस्कार। साथियों, मेरे YouTube चैनल में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। साथियों, जैसा कि आपको अवगत है, आप सभी के निष्ठा के प्रशिक्षण चल रहे हैं, जो आपके 15 जनवरी 2021 तक चलेंगे। साथियों, जब आपके 15 प्रशिक्षण कंप्लीट हो जाएंगे, उसके बाद आपको एक ऑनलाइन कॉम्पिटेंसी टेस्ट देना होगा, जिसमें आपको 60% मार्क्स लाना अनिवार्य होगा। इसलिए जितने भी हम प्रशिक्षण कर रहे हैं उनको बहुत ध्यान से किया जाए और इसके साथ-साथ इसके नोट्स भी बनाते हम चले, जिससे कि आने वाले कॉम्पिटेंसी टेस्ट में हमें कोई दिक्कत ना हो। तो साथियों, आज की इस वीडियो में हम मॉड्यूल 16 मापदंड पूर्व व्यावसायिक शिक्षा के महत्वपूर्ण नोट्स के बारे में जानेंगे, जो आगामी कॉम्पिटेंसी टेस्ट के लिए आपके लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। साथियों, आप इन नोट्स की पीडीएफ को भी डाउनलोड कर सकते हैं। ये पीडीएफ मैंने गूगल ड्राइव पे डाल दी है, पासवर्ड से protected करके। वीडियो के दौरान मैं आपको पासवर्ड बता दूंगा, आप उस पास-, पासवर्ड की मदद से इस पीडीएफ को भी डाउनलोड कर सकते हैं। और ये महत्वपूर्ण नोट्स मुझे राकेश गुप्ता जी ने, जो मंदसौर डिस्ट्रिक्ट में है, मध्य प्रदेश में, उन्होंने भेजे हैं। राकेश गुप्ता जी बहुत ही मेहनती टीचर हैं और इसके साथ-साथ वे बहुत ही सुंदर नोट्स बनाते हैं। इसके लिए राकेश गुप्ता जी को बहुत-बहुत धन्यवाद कि उन्होंने इतने सुंदर नोट्स बनाए और मुझे मेरे चैनल पे अपलोड करने के लिए उपलब्ध कराए। तो साथियों, वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं, अगर आप चाहते हैं इस तरह की informative video आपको एक प्लेटफार्म पर मिले, तो उसके लिए मैंने informative video व्हाट्सएप ग्रुप और informative वीडियो टेलीग्राम ग्रुप बनाए हुए हैं। आप चाहें तो मेरे ग्रुप से जुड़ सकते हैं। ग्रुप का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जिस पे क्लिक करके आप मेरे ग्रुप से जुड़ सकते हैं। तो चलिए जानते हैं, देखते हैं राकेश गुप्ता जी ने कैसे नोट्स बनाए हैं मॉड्यूल 16 के। देखिए कितने सुंदर नोट्स बनाए हैं। चलो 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 चले सरकारी स्कूल, अब पढ़ाई के साथ व्यावसायिक शिक्षा भी। देखिए इसमें इन्होंने दिखाया है व्यापारी, किसान, वार्ड बॉय, शिक्षित परिवार, प्रबंधक, नर्स है, हेयर सैलून पार्टनर, शिक्षक, सफाई कर्मचारी, जमींदार, यानी कि ये सब हमें व्यावसायिक शिक्षा के अंतर्गत सिखाया जाएगा कि आप, आप ये व्यवसाय कर सकते हैं। उसके बाद मज़ा आ गया, अब शिक्षा के साथ हुनर भी सीखने को मिलेगा। राकेश गुप्ता जी ये बूढ़ा मंदसौर डिस्ट्रिक्ट में है और वहाँ पर सहायक अध्यापक के पद पर कार्यरत हैं। आगे देखते हैं क्या है इन नोट्स में। सबसे पहले हमारा पूर्व व्यावसायिक शिक्षा, सबसे पहले पहला प्रश्न है, मैंने इस मॉड्यूल से क्या नया सीखा? सामान्य शिक्षा के साथ कार्य अनुभव या कार्य शिक्षा का ज्ञान कराना और नंबर दो, पूर्व व्यावसायिक शिक्षा का ज्ञान। नंबर दो, इसको मैं अपनी शाला में कैसे लागू करूँगा? मॉड्यूल के अनुसार सामान्य शिक्षा के साथ कार्य शिक्षा का ज्ञान बच्चों को कराऊँगा, साथ ही सामान्य किए जाने वाले कार्य को प्रोजेक्ट के रूप में देकर रुचि उत्पन्न करूँगा। उसके बाद पूर्व व्यावसायिक शिक्षा का ज्ञान बच्चों को प्रदान कर परिचित कराऊँगा, जैसे सिलाई, कढ़ाई, बुनाई, क्राफ्ट, स्वास्थ्य, कृषि, किराना, लघु उद्योगों की जानकारी प्रदान कर कार्य कराऊँगा। साथियों, बहुत सुंदर नोट्स बनाए हैं, आप इनकी पीडीएफ को भी डाउनलोड कर सकते हैं। इसका पासवर्ड मैं वीडियो के दौरान ही आपको बता दूंगा। पहले इसको देख लेते हैं क्या-क्या नोट्स में इनमें है। मापदंड पूर्व व्यावसायिक शिक्षा। सबसे पहले उद्देश्य नंबर एक, कार्य अनुभव के उद्देश्य का वर्णन करना। नंबर दो, पूर्व व्यावसायिक शिक्षा की अवधारणा एवं उससे होने वाले लाभ को बताना। नंबर तीन, पूर्व व्यावसायिक शिक्षा की गतिविधियों गतिविधियों एवं पाठ की योजना बनाना। नंबर चार, समग्र शिक्षा के अंतर्गत व्यावसायिक स्कूल शिक्षा को समग्र शिक्षा अभियान के अंतर्गत उसका वर्णन करना। उसके बाद आता है सामग्री की रूपरेखा। नंबर एक, कार्य अनुभव कार्यक्रम। नंबर दो, समग्र शिक्षा के अंतर्गत शिक्षा का व्यावसायिकरण। नंबर तीन, कक्षा छः से आठवीं में पूर्व व्यावसायिक शिक्षा। नंबर चार, कक्षा नौ से बारहवीं तक व्यावसायिक शिक्षा। उसके बाद उच्च शिक्षा में व्यावसायिक शिक्षा का सुचारू संचालन किया जाएगा। माध्यमिक एवं उच्च माध्यमिक स्कूलों के माध्यम से उत्कृष्ट व्यावसायिक शिक्षा दी जाएगी और शुरुआती वर्ष में व्यावसायिक अवसरों के बारे में जानकारी दी जाएगी। यानी कक्षा छः से आठ में आपको शुरुआती वर्ग में ही व्यावसायिक अवसरों के बारे में जानकारी दी जाएगी। इसके बाद नौ से बारह में यानी कि माध्यमिक एवं उच्च माध्यमिक स्कूलों के माध्यम से उत्कृष्ट व्यावसायिक शिक्षा दी जाएगी और उच्च शिक्षा में आपका उच्च शिक्षा में व्यावसायिक शिक्षा का सुचारू संचालन किया जाएगा। राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 में व्यावसायिक शिक्षा पर विशेष महत्व दिया गया है और इस विषय के लिए विशेष बल दिया गया है। 2025 तक स्कूल एवं उच्च शिक्षा प्रणाली के माध्यम से 50% बच्चों को व्यावसायिक शिक्षा का प्रशिक्षण दिया जाएगा। भारत युवाओं का देश है, 50% आबादी हमारी युवा है। अकादमिक शिक्षा के साथ साथ व्यावसायिक शिक्षा का एकीकरण किया जाएगा और व्यावसायिक शिक्षा के कार्यक्रमों को मुख्य धारा की शिक्षा में चरणबद्ध तरीके से एकीकृत किया जाएगा। व्यावसायीकरण के मुख्यतः तीन चरण हैं। नंबर एक, जागरूकता।
यानी कि अवेयरनेस। छात्र सीखेंगे कि लोग जीवन यापन करने के लिए क्या करते हैं और विभिन्न प्रकार के व्यवसायों की क्या आवश्यकता है। नंबर दो, अन्वेषण यानी एक्सप्लोरेशन। छात्र कार्य की दुनिया में विभिन्न व्यवसाय एवं कार्यवाहक विकल्पों के बारे में जागरूक होंगे। और नंबर तीन, प्रशिक्षण। छात्र व्यावसायिक कौशल के साथ शैक्षिक कौशल को एकीकृत करने वाली गतिविधियों में भी भाग लेते हैं। समग्र शिक्षा के तहत पूर्व व्यावसायिक शिक्षा को कक्षा छः से आठ तक एक विशेष प्रणाली तैयार की है, जिसमें विद्यार्थियों को अपने रोज के विषय के साथ साथ व्यावसायिक शिक्षा को पढ़ाया जाएगा। पाठ्यक्रम में बुनियादी ज्ञान, कौशल या स्वभाव के बारे में जागरूक किया जाएगा। ये सब इम्प्लीमेंट में शिक्षक की भूमिका बहुत जरूरी होगी। नेक्स्ट आता है व्यावसायिक शिक्षा और प्रशिक्षण। संयुक्त राष्ट्र शैक्षिक, वैज्ञानिक एवं सांस्कृतिक संगठन के अनुसार व्यावसायिक शिक्षा वह शिक्षा है जो शैक्षिक प्रक्रिया के सभी रूप और स्तर में सामान्य ज्ञान के अलावा आर्थिक और सामाजिक जीवन के विभिन्न क्षेत्रों में व्यवसाय, प्रौद्योगिकियों और विज्ञान से संबंधित ज्ञान, दृष्टिकोण और समझ का अध्ययन एवं व्यवहारिक कौशल का अधिग्रहण करने में मदद करती है। व्यावसायिक शिक्षा और प्रशिक्षण के उद्देश्य एवं लक्ष्य। नंबर एक, काम और जीवन के प्रति छात्रों के बीच एक स्वस्थ दृष्टिकोण विकसित करना। नंबर दो, विभिन्न व्यवसायों, उद्यमशीलता और स्वयं रोजगार के लिए ज्ञान और कौशल को विकसित करना। नंबर तीन, रोजगार और कौशल के लिए तैयार करना है। नंबर चार, विशेष रुचि और उद्देश्य के बिना उच्च शिक्षा को आगे पढ़ाने के इच्छुक छात्रों के लिए एक विकल्प प्रदान करना है। नंबर पाँच, सामान्य तकनीकी और व्यावसायिक शिक्षा के पाठ्यक्रमों में व्यावसायिक विकास, कैरियर में सुधार और पार्श्व प्रवेश के अवसर प्रदान करता है। और नंबर छः, कुशल जनशक्ति की मांग और आपूर्ति के बीच बेमेल को कम करता है। नेक्स्ट आता है आपका शिक्षा का व्यावसायिकरण। नंबर एक, सरल शब्दों में सामान्य शिक्षा के साथ साथ व्यावसायिक प्रशिक्षण को शिक्षा का व्यावसायीकरण कहते हैं। नंबर दो, माध्यमिक शिक्षा आयोग उन्नीस सौ बावन तिरपन की सिफारिश के अनुसार शिक्षा के व्यावसायिकरण का उद्देश्य छात्रों की व्यावसायिक दक्षता में सुधार करना है। और नंबर तीन, भारत के स्कूलों में शिक्षा का व्यावसायिक कार्य अनुभव या कार्य क्षेत्र शिक्षा, पूर्व व्यावसायिक शिक्षा और व्यावसायिक शिक्षा कार्यक्रम के माध्यम से क्रियान्वित की जा रही है। इस तरह देखिए, व्यावसायिक शिक्षा है आपकी नौ से बारह तक, छः से आठ में पूर्व व्यावसायिक शिक्षा है और एक से पाँच में कार्य अनुभव या कार्य क्षेत्र हमें दिए गए हैं पूर्व व्यावसायिक शिक्षा के। उसके बाद पूर्व व्यावसायिक शिक्षा की अवधारणा। पूर्व व्यावसायिक शिक्षा कार्यक्रम आत्म प्रबंधन, व्यवसाय कौशल और प्रक्रिया कौशल सहित विभिन्न क्षेत्रों में ज्ञान और कौशल प्राप्त करने में मदद करेगी। पूर्व व्यावसायिक शिक्षा में माध्यमिक शिक्षा के दौरान शैक्षिक संस्थानों द्वारा उठाए गए सभी शैक्षिक कदम शामिल होंगे, जो प्रतिभागियों को रोजगार के अवसर से परिचित कराने, उन्हें व्यावसायिक या तकनीकी कार्यक्रमों और भविष्य में कैरियर के विकास में प्रवेश करने के लिए तैयार हो सकेंगे। पूर्व व्यावसायिक शिक्षा आवश्यक रूप से प्रतिभागियों को ज्ञान कौशल एवं नए दृष्टिकोण प्राप्त करने में मदद करती है, जो एक सहज स्कूल से व्यावसायिक दुनिया की ओर परिवर्तन के लिए आवश्यक है। नेक्स्ट है आपका योजना निर्माण। योजना निर्माण में क्या-क्या करना होगा आपको? पहले संबंधित जानकारी दें, फिर प्रदर्शन करें, योजना निर्माण करेंगे सबसे पहले, फिर अनुकूलित करें, प्रतिबिंबित करें, प्रदर्शन करें और संबंधित जानकारियां दें। कार्य अनुभव शिक्षक, व्यावसायिक शिक्षा और सामान्य शिक्षा के शिक्षक सभी मिलकर छात्रों को पूर्व व्यावसायिक शिक्षा द्वारा रोजगार के अवसर, उनसे जुड़ी गतिविधियों और तकनीक या भविष्य में कैरियर के विकास के लिए क्या करना है उसके बारे में विस्तार से पढ़ाएंगे। उसके बाद आता है पूर्व व्यावसायिक शिक्षा के लाभ। साथियों, आप इसकी पीडीएफ को भी डाउनलोड कर सकते हैं। इसकी पीडीएफ का पासवर्ड मैंने डिसाइड किया है, क्योंकि ये पीडीएफ आपकी राकेश गुप्ता जी ने बनाई है, तो इसका पासवर्ड हम इस तरह का ही रखेंगे। इसका पासवर्ड रखेंगे हम Rakesh ji, R A K E S H, Rakesh ji, और ये आपका मॉड्यूल हो गया सिक्सटीन, सिक्सटीन लिख देंगे। उसके बाद notes, N O T E S, तो इसका पासवर्ड होगा Rakesh ji, R A K E S H. सभी आपको स्मॉल लेटर्स का यूज करना है, राकेश जी, उसके बाद सिक्सटीन वन सिक्स और notes, N O T E S, notes. तो ये आपका पासवर्ड है। इस पासवर्ड की मदद से आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। उसके बाद देखते हैं पूर्व व्यावसायिक शिक्षा के लाभ। नंबर एक, स्वयं को कैसे व्यवसाय के लिए उपयोगी बनाना है और साथ-साथ उत्पादकता को कैसे बढ़ाना है उसके बारे में बच्चे जानेंगे। नंबर दो, वह काम के माध्यम से कैसे अपनी पहचान बनानी है उसके बारे में भी समझेंगे। नंबर तीन, काम द्वारा ज्ञान का निर्माण एवं श्रम की गरिमा के बारे में भी बच्चे समझेंगे। और नंबर चार, जीवन उपयोगी व्यावसायिक और कैरियर के विकल्पों की भी समझ विकसित होगी। उसके बाद आता है कार्य आधारित शिक्षा का ऐतिहासिक परिप्रेक्ष्य।
भारत में आधुनिक शिक्षा का संबंध वैदिक और गुरुकुल शिक्षा व्यवस्था से रहा है। गुरुकुल व्यवस्था में विद्यार्थी उस समय प्रचलित विषयों से संबंधित ज्ञान और व्यावसायिक कौशल और जीवन कौशल सीखते हैं। विद्यार्थी एक कठोर अनुशासन में बंधकर शिक्षकों के मार्गदर्शन में अध्ययन करता है। प्राचीन शिक्षा केवल सैद्धांतिक नहीं थी, बल्कि जीवन और कार्य की वास्तविकताओं से संबंधित थी। व्यावसायिक प्रशिक्षण तथा सामाजिक सेवा के माध्यम से श्रम के महत्व और उसकी गरिमा को जानने का पाठ भी सीखते हैं। व्यावसायिक शिक्षा की औपचारिक प्रणाली की आवश्यकता अठारह सौ चौवन में महसूस की गई, जब लॉर्ड चार्ल्स वुड ने एक डिस्पैच तैयार किया, जिसे भारतीय शिक्षा व्यवस्था में वुड डिस्पैच के नाम से जाना जाता है। अठारह सौ बयासी में शिक्षा आयोग, जिसे हंटर कमीशन के नाम से जाना जाता है, द्वारा समस्याओं की जांच की गई। 1936 में मैनुअल कार्य के महत्व पर बल दिया और सुझाव दिया। विभिन्न व्यावसायिक क्षेत्रों की आवश्यकता के अनुसार व्यावसायिक शिक्षा का आयोजन हो। नंबर दो, व्यावसायिक शिक्षा को साहित्य और विज्ञान शिक्षा के समान समझना। नंबर तीन, व्यावसायिक शिक्षा के अन्य प्रकार की शिक्षा का पूरक मानना। नंबर चार, छोटे उद्योगों में लगे कुशल श्रमिकों को व्यावसायिक प्रशिक्षण देना। और नंबर पाँच, व्यावसायिक शिक्षा के लिए के लिए विभिन्न प्रकार के स्कूल होना चाहिए। जूनियर व्यावसायिक शिक्षा आठवीं के बाद तीन वर्ष की व्यावसायिक शिक्षा, सीनियर व्यावसायिक शिक्षा स्कूल ग्यारहवीं के बाद दो वर्ष की व्यावसायिक शिक्षा, सीनियर व्यावसायिक स्कूल को कॉलेज के बराबर मानना। उसके बाद नंबर छः है व्यावसायिक स्कूल की स्थापना व्यावसायिक केंद्रों के पास होना। और नंबर सात, श्रमिकों को व्यावसायिक स्कूल में प्रति समा सप्ताह ढाई दिनों का प्रशिक्षण देना। उन्नीस सौ सैंतीस में महात्मा गांधी ने मैनुअल और उत्पादक कार्यों को परीक्षा में स्थान मिलने की बात कही, जिस पर 1938 में एक समिति का गठन किया गया। 1938 में राष्ट्रीय शिक्षा पैटर्न के रूप में स्वीकार किया। कुछ राज्यों ने 1976-77 में सामान्य शिक्षा संस्थानों में प्लस टू व्यावसायिक शिक्षा कार्यक्रम प्रारंभ किया। विभिन्न विषयों में दो साल की अवधि के पाठ्यक्रम में शिक्षा शुरू हुई। 1986 की शिक्षा नीति में सुझाव दिया कि राष्ट्रीय शैक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षण परिषद के तहत केंद्रीय व्यावसायिक शिक्षा संस्थान का गठन किया जाना, जो व्यावसायिक शिक्षा में अनुसंधान, विकास, निगरानी और मूल्यांकन जैसे कार्यों के लिए काम करे। राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1986 ने प्रभावी पूर्व व्यावसायिक शिक्षा का प्रावधान किया, जिसके मुख्य उद्देश्य हैं नंबर एक, नौ से बारह के छात्रों सरल विपणन योग्य प्रशिक्षण। नंबर दो, उत्पादक बढ़ाने के लिए व्यावसायिक रुचियों और व्यवहारों को विकसित करना। और नंबर तीन, व्यावसायिक पाठ्यक्रमों के चयन में सुविधा देना, कार्य अनुभव में भागीदारी के लिए तैयार करना। और नंबर पाँच, स्वस्थ मूल्यों को आत्मसात करना। उसके बाद आता है कार्य अनुभव कार्यक्रम।
स्वतंत्रता के बाद शिक्षा प्रणाली को एक ढांचे में डालने का प्रयास किया गया। व्यक्तियों को रोजगार एवं राष्ट्रीय उत्पादकता बढ़ाने में शिक्षा के व्यावसायीकरण पर जोर दिया। कोठारी आयोग आत्मनिर्भरता, सहकारिता, दृढ़ता, सहायता कार्य की नैतिकता, व्यवहार और समुदाय के लिए उत्पादक कार्य से संबंधित नैतिक मूल्यों का सम्मान करना, कार्य अनुभव कार्यक्रम को एक से आठ तक इस उद्देश्य से लागू कर किया गया था कि काम के अनुकूल कार्य मूल्यों के विकास के लिए एक उचित दृष्टिकोण का निर्माण करना और काम से संबंधित आवश्यक ज्ञान देना, बच्चों में उचित कार्य कौशल का विकास कर सके जिससे बच्चों को स्वनिर्भर एवं उत्पादक बनाने में मदद मिल सके और उनका परिवार आत्मनिर्भर बन सके। उसके बाद समग्र शिक्षा के अंतर्गत शिक्षा का व्यावसायीकरण। एमएचआरडी व्यावसायिक शिक्षा के समग्र शिक्षा के अंतर्गत लागू कर रहा है, जो स्कूल शिक्षा की एकीकृत योजना है। विभिन्न प्रकार के व्यवसाय के लिए आवश्यक रोजगार और व्यावसायिक कौशल विकसित करने के लिए सामान्य शिक्षा के साथ साथ सात नौ से बारह के तक के लिए व्यावसायिक शिक्षा की पेशकश की गई है। यानी नौ से बारह तक आपको व्यावसायिक शिक्षा देनी होगी। साथियों, काफ़ी सुंदर नोट्स बनाए हैं राकेश गुप्ता जी ने। आप इन नोट्स को डाउनलोड कर लीजिए क्योंकि आगामी परीक्षा में आपके लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होंगे। साथियों, इन नोट्स का पासवर्ड होगा Rakesh ji, R A K E S H J I G, ये सभी स्मॉल लेटर्स हैं। उसके बाद 16 लिखेंगे यानी कि वन सिक्स, उसके बाद notes N O T E S, इस पासवर्ड से आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। उसके बाद देखते हैं 6 से 8 के लिए पूर्व व्यावसायिक शिक्षा। व्यावसायिक शिक्षा एवं पूर्व व्यावसायिक शिक्षा देना जिसमें छोटे बच्चों को सामग्री, उपकरण और व्यवसाय से परिचित कराया जाता है, जिससे वे व्यवसाय के क्षेत्र में स्वयं को तैयार कर सके। 6 से 8वीं तक की शिक्षा की मौजूदा योजना को ग्रहण करने के बजाय उसे शिक्षण प्रक्रिया का एक अभिन्न अंग बनाने में सहायक होगा। भविष्य में कैरियर का रास्ता तय करने में मदद मिलेगी। बहुकौशल गतिविधियां सॉफ्ट स्किल के विकास को बढ़ावा देंगी, जिससे कि टीम वर्क का सहयोग, कच्चे माल की रचनात्मकता, गुणवत्ता, चेतना और विवेकपूर्ण उपयोग आदि। पूर्व व्यावसायिक शिक्षा के माध्यम से प्रदान की जाने वाली कक्षा में सीखने से बच्चों के ज्ञान बढ़ाने, बनाए रखने में सहायक एवं सक्रिय रूप से स्वयं सीखने को बढ़ावा देंगी। पूर्व व्यावसायिक शिक्षा के उद्देश्य। सामान्य उद्देश्य में बच्चों को स्वयं प्रबंधन, व्यवसाय कौशल और प्रक्रिया कौशल के क्षेत्र निम्नलिखित हासिल करने में मदद करना। नंबर एक, स्वयं प्रबंधन।
स्वयं और दूसरों के हितों, कौशल, गुणों और व्यक्तिगत मूल्यों की पहचान। नंबर दो, रुचि, शक्ति और जीवन मूल्य सीखने और कैरियर में निर्माण को कैसे प्रभावित करते हैं। नंबर तीन, क्षमताओं और रुचि को विकसित करने में सहायक। नंबर चार, उपलब्धियों के माध्यम से आत्मविश्वास, आत्मसम्मान का विकास करना। व्यावसायिक कौशल। नंबर एक, बुनियादी कौशल को विकसित करना। नंबर दो, विकास करने वाली विधियों, सामग्रियों के लिए रचनात्मक विचारों का उपयोग। और नंबर तीन, उत्पादक गतिविधि को पहचान कर उनके कार्य की योजना। उसके बाद आती है कौशल प्रक्रिया। कौशल एक सीखने की प्रक्रिया है जो बार-बार अभ्यास करने से आती है। नंबर दो, प्रभावी संचार कौशल को विकसित करना। नंबर तीन, शिक्षा और कार्य के बीच की कड़ी। नंबर चार, लोगों की भाषा से संबंध बनाए रखना। गतिविधियों को क्षेत्रवार आयोजित किया जा सकता है। नंबर एक, कार्य क्षेत्र क्या होगा? सामान्य पौधों की पहचान, कार्य कृषि संसाधनों का परिचय, बीज अंकुरण, सब्जी फूलों में अंकुरण, मशरूम की खेती, जैविक खाद, बीज मिट्टी के सैंपल, पानी मिट्टी की पीएच माप। नंबर दो, परिमाप, परिधान एवं रेडीमेड क्षेत्र, सिलाई, कटाई, बुनाई, कंप्यूटर डिजाइन, रंगाई, हाथ कढ़ाई, गुड़िया बनाना। उसके बाद आता है भवन निर्माण। भवन निर्माण में साधारण चिकनाई का कार्य, दीवारों पर पेंटिंग, भूखंड मापन, पाइपलाइन के बुनियादी कार्य। उसके बाद आता है खाद्य प्रसंस्करण, भोजन की तैयारी, जेली तैयार करना, बेकरी उत्पाद, दुग्ध संबंधी उत्पाद, व्यंजन तैयार करना, पाक कला का प्रदर्शन। उसके बाद नंबर पाँच पे आता है विद्युतीय क्षेत्र, स्विच व प्लग बदलना, ट्यूबलाइट बल्ब बदलना, सेल्फ बॉक्स लगाना। उसके बाद नंबर छः पे आता है स्वास्थ्य सुरक्षा क्षेत्र, शरीर का तापमान नापना, भार व लंबाई नापना, चिकित्सा बॉक्स तैयार करना, योग करना, हाथ धोना। पूर्व व्यवसायिक शिक्षा के लाभ, क्या क्या लाभ होंगे? पूर्व व्यावसायिक शिक्षा के लाभ में ही विकास शामिल है। सामाजिक और जीवन कौशल को सुधारने की ओर अग्रसर करता है, जैसे नैतिकता, व्यक्तिगत विकास और दूसरे के साथ काम करने की क्षमता। स्कूल शिक्षा के व्यावसायिक व्यावसायिक व्यवसाय में शामिल क्षेत्र, क्या क्या क्षेत्र शामिल हो सकते हैं? नंबर एक कृषि, नंबर दो परिधान, रेडीमेड सामान और घरेलू फर्नीचर, नंबर तीन मोटर वाहन, नंबर चार बैंकिंग, वित्तीय सेवा एवं बीमा, नंबर पाँच सौंदर्य एवं कल्याण। इसके बाद सारांश दिया हुआ है इन्होंने, क्या, क्यों, क्या से मतलब है अन्वेषण के लिए, उत्पादक कार्य, व्यवसाय, कैरियर शिक्षा करके सीखा। क्यों के में क्या क्या आ जाएगा? विकास के लिए जीवन कौशल, सामान्य कौशल और पूर्व व्यावसायिक कौशल। और कैसे में, कैसे में आपका आ जाएगा गतिविधि करना, कक्षा, कार्यस्थल क्षेत्र, क्षेत्रीय भ्रमण, चार्ट, चार्ट एवं पोस्टर बनाना और उत्पादन की तैयारी करना। और कौन में आ जाएगा पूर्व व्यावसायिक गतिविधियाँ आयोजित करना, मौजूद, मौजूदा कार्य अनुभव एवं व्यवसाय और मौजूदा सामान्य शिक्षक। तो ये सभी नोट्स आपके राकेश गुप्ता जी ने बनाए हैं, बहुत सुंदर नोट्स बनाए हैं, इसके लिए राकेश गुप्ता जी को बहुत बहुत धन्यवाद। साथियों, काफ़ी सुंदर नोट्स हैं, आप इसकी पीडीएफ को डाउनलोड कर लीजिए। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और वीडियो पे कमेंट्स कीजिए। और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं, पहली बार मेरे चैनल को देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल के आइकन को प्रेस कर दीजिए, जिससे कि आपको नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। धन्यवाद।